हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है। फ्रेंड्स, आज हम गणित के उन सभी प्रश्नों को हल करेंगे जो आपके बोर्ड के एग्ज़ाम में जो प्रश्न पूछे जाएंगे। फ्रेंड्स, आज हम गणित के महत्वपूर्ण बहुविकल्पीय प्रश्नों को हल करेंगे जो बोर्ड के द्वारा 2022, 2020, 2019, 2018, 2017, 2016, 2015 में ये सभी प्रश्न आपके कम से कम 6 से 10 बार ये प्रश्न पूछे जा चुके हैं। तो फ्रेंड्स, आपको गारंटी देते हैं कि ये 2023 के बोर्ड के पेपर में आज जो प्रश्न कराएंगे यही सभी प्रश्न आएंगे। तो फ्रेंड्स, आज जो क्वेश्चन लिए हैं आपके पूरे किताब का निचोड़ है। तो फ्रेंड्स, आपसे सिर्फ इतना निवेदन है कि इस वीडियो को आप अंत तक जरूर देखें, जिससे आप बोर्ड के एग्जाम में एक भी प्रश्न गलती न कर सकें। तो चलिए फ्रेंड्स, वीडियो स्टार्ट करते हैं। पहला सवाल है कि अपरिमेय संख्या है। तो फ्रेंड्स, इसका ऑप्शन है बाईस बटा के सात, पाई, जीरो दशमलव छः नौ, पाँच बटा के करड़ी में सोलह। तो फ्रेंड्स, आपको एक चीज़ बता दें कि जिस प्रश्न का आंसर आपको पहले से आ रहा हो उसका आंसर आप कमेंट बॉक्स में जरूर लिखें। फ्रेंड्स, आपको सभी प्रश्न का आंसर आपको सरल भाषा में सिखाएंगे, किस प्रकार से सवालों को हल करेंगे, ठीक है। देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे पूछा है आपका अपरिमेय संख्या। तो फ्रेंड्स देखिए, अपरिमेय संख्या वे संख्याएं होती है जिसे हम p अपान q के रूप में नहीं लिख सकते हैं, ठीक है। P अपान q के रूप में जिसे हम नहीं लिखेंगे उसे अपरिमेय संख्या कहते हैं। देखिए ऑप्शन में है यह है अपरिमेय में आप याद रखिएगा, जैसे करड़ी तीन हो गया, करड़ी दो हो गया, दो प्लस करड़ी में तीन पूछ दे, ठीक है, या पाई कह दे, ये सभी अपरिमेय संख्या होती है। इसे याद रखिएगा, आपके पेपर में ये प्रश्न जरूर पूछेगा, ठीक है। तो फ्रेंड्स, इस प्रकार इस प्रश्न का आपका सही जवाब होगा बी। तो अपरिमेय संख्या क्या है आपका? पाई है, ठीक है। चलिए अगले नंबर के सवाल को देखते हैं। ये आपके सामने अगले नंबर का सवाल है कि द्विघात बहुपद के माइनस वन कोष्ठ में x square plus k x plus one के शून्यकों में से एक शून्यक माइनस तीन है, तो के का मान। देखिए फ्रेंड्स, शून्य का मतलब होता है कि आपका यहाँ पे जो ये दिया रहता है यक्स का मान दिया रहता है, ठीक है। देखिए फ्रेंड्स, इस सवाल को आप कैसे हल करेंगे। अब देखिए यहाँ पे शून्यक दिया है माइनस तीन, तो आपको पहले जो ये समीकरण दिया है इसको लिख लीजिए। क्या दिया है देखिए, के माइनस वन, एकदम सिंपल भाषा में समझाएंगे फ्रेंड्स, स्टेप बाय स्टेप आप सीखते रहिए खाली। प्लस वन, जब शून्यक दिया है तो इसको जीरो के बराबर दिखाएंगे। यहाँ पे यक्स का मान माइनस तीन है, तो देखिए यहाँ पे लिखिए माइनस के माइनस वन, यक्स के जवाब माइनस तीन का स्क्वायर, तो स्क्वायर कर लीजिए, प्लस के गुणे यक्स का मान माइनस तीन है तो माइनस तीन लीजिए, प्लस वन बराबर जीरो कीजिए। अब देखिए यहाँ पे के माइनस वन है, तीन का करेंगे तीन का कितना हो जाएगा, तितली के नौ हो जाएगा, ठीक है। माइनस का जानते हैं स्क्वायर हमेशा प्लस में आता है, इसका गुणा करेंगे तो माइनस तीन के होगा, प्लस वन बराबर जीरो हो जाएगा। अब देखिए नौ का गुणा कर लीजिए, नौ नौ के नौ का एक बार करेंगे माइनस नौ, यहाँ पे तीन के प्लस वन बराबर जीरो, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स क्या करना है, नाइन के और तीन के, तो नौ में से तीन के छः के हो जाएगा, नौ में से एक घटाएंगे तो माइनस आठ होगा और बराबर जीरो। देखिए छः के पक्षांतर कर लीजिए, आठ को इधर आएगा, देखिए के बराबर कितना हो जाएगा आठ बटा के छः, इसको काट दीजिए, देखिए दो चौको आठ दो तीन छः, चार बटा के तीन, तो के का मान कितना होगा चार बटा के तीन। देखिए अब ऑप्शन में देखते हैं कि कहाँ पे ऑप्शन में चार बटा के तीन दिया है। ऑप्शन जब देखेंगे फ्रेंड्स तो देखिए आपका पहले वाला ही आपका मिल गया कि चार बटा के तीन, लेकिन दूसरा ऑप्शन भी देखिए माइनस चार बटा के तीन दिया है, तो इसको ध्यान दीजिएगा, एक प्लस में दिया कि माइनस में, तो आपका प्लस वाला आंसर आया है, देख लीजिए यहाँ पे प्लस में आया है, ठीक है। तो आपको कौन सा जवाब सही होगा, ए वाला होगा। चलिए अगले सवाल को देखते हैं। ये आपके सामने अगले नंबर का सवाल है कि संख्या चार कड़ी में तीन है। तो फ्रेंड्स अभी आपको बताए हैं कि कड़ी में तीन आए, कड़ी में दो आए, पाई आ जाए या कड़ी में सात या कड़ी में ग्यारह, इस प्रकार से आ जाए तो हमेशा संख्या क्या होता है आपका अपरिमेय होता है। तो इस प्रश्न का आपका सही जवाब होगा सी होगा, अपरिमेय संख्या है। चलिए अगले नंबर के सवाल को देखते हैं। ये आपके सामने अगले नंबर का सवाल है। देखिए इस सवाल को आप कैसे हल करेंगे। बड़े रेखाओं यक्स बराबर जीरो दिया है तो दो एक्स प्लस तीन वाई बराबर बारह का प्रतिच्छेद बिंदु पता करना है। तो कहने का मतलब आपको यक्स का मान दे दिया तो वाई का मान पता करना है। तो आपका जो यहाँ पे समीकरण दिया देखिए कितना दिया है, दो एक्स प्लस तीन वाई बराबर कितना दिया है बारह। यहाँ पे यक्स का मान जीरो दिया है तो यहाँ पे क्या लिखेंगे, दो गुणे यक्स की जगह जीरो रखिए प्लस तीन वाई बराबर जीरो कर बारह कर लीजिए। दो का जीरो में करेंगे जीरो हो जाएगा, तीन वाई बराबर बारह, तो तीन वाई बराबर कितना हो जाएगा बारह, तो वाई का मान ज्ञात करना है, तो वाई बराबर कितना हो जाएगा बारह, पक्षांतर करेंगे तीन को तीन, अब भाग दे तीन के तीन, तीन चौको बारह, तो वाई का मान कितना आया चार। तो इसमें आपको निर्देशांक के रूप में लिखा है, तो निर्देशांक को देखिए लिखते समय हमेशा पहले यक्स होता है फिर वाई होता है। यक्स का मान पहले से दिया आपका कितना है जीरो है, तो यहाँ पे जीरो रखिए, कामा वाई का मान चार आया तो चार लिख लीजिए, यानी जीरो कामा चार। अब ऑप्शन में देखते हैं कि जीरो कामा चार कहाँ पे दिया है। ऑप्शन में देखेंगे फ्रेंड्स तो अब सेम टू सेम चार कामा जीरो जीरो कामा चार, तो इसको ध्यान से लगाइएगा। अब क्या लगाना है जीरो कामा चार, तो इसका सही जवाब आपका होगा बी, जीरो कामा चार होगा। चलिए अगले सवाल को देखते हैं। पांचवा नंबर का सवाल है कि समीकरण चार यक्स स्क्वायर माइनस बारह यक्स प्लस नौ बराबर जीरो के मूल होंगे। अब मूल बताना है कि आपका मूल क्या होगा। देखिए फ्रेंड्स जब द्विघात समीकरण दिया होता है तो ये पहले ए का मान होता है, ये बी का होता है, ये सी का होता है। आपका मूल बताना होगा तो पहले क्या करेंगे कि आपको B square minus four A C निकालिएगा, ठीक है। अब देखिए बी का मान कितना दिया माइनस बारह, तो माइनस बारह का स्क्वायर कर लीजिए, माइनस चार गुणे ए के मान कितना दिया है चार, तो चार रखिए, और सी का मान कितना दिया है नौ, तो नौ। देखिए बारह का करेंगे तो कितना हो जाएगा एक सौ चौवालीस होगा, ठीक है। और माइनस इसका गुणा कर लीजिए तो चार चौको सोलह, ठीक है, सोलह नवा एक सौ चौवालीस, चौवालीस। अब देखिए एक सौ चौवालीस, एक सौ चौवालीस किसके बराबर आ गया, जीरो के। जब फ्रेंड्स आपका B square minus four A C बराबर जीरो आता है तो इसको क्या कहते हैं कि इसका जब इस प्रकार से आता है जीरो मान, तो ये वास्तविक होता है मान, वास्तविक, ठीक है, और क्या होता है, बराबर होता है, वास्तविक और बराबर होता है। तो इसका सही जवाब आपका होगा सी वाला। तो इस प्रकार से आप सवालों को निकाल के हल करके ही लगाइएगा एग्जाम में, ठीक है, जिससे आपका आंसर गलती कभी ना हो। आपके सामने ये अगला नंबर का सवाल है, देखिए यहाँ पे कि समद्विबाहु त्रिभुज के तीनों भुजाओं के मध्य बिंदु को मिलाने से बना त्रिभुज होता है, ठीक है, आपको बताना। जैसे देखिए इसको आपको बताते हैं, जैसे यहाँ पे आप एक त्रिभुज ले लीजिए समद्विबाहु, समद्विबाहु का मतलब होता है जिसकी दो भुजाएं बराबर, जैसे ये भुजा ये भुजा बराबर है। अब यहाँ पे कह रहा है कि इसके मध्य बिंदु, मध्य बिंदु मान लीजिए इन तीनों का ये है, इसको मध्य बिंदु का आपस में मिलाएंगे तो एक त्रिभुज बनेगा, और ये भी त्रिभुज जो बनेगा आपका समद्विबाहु त्रिभुज ही बनेगा। समद्विबाहु त्रिभुज के मध्य बिंदु को यदि मिलाते हैं तो समद्विबाहु त्रिभुज ही बनता है। तो इसका सही जवाब देख लीजिए कहाँ पे समद्विबाहु त्रिभुज, तो इसका सही जवाब हुआ आपका डी। चलिए अगले सवाल को देखते हैं। सातवां नंबर का सवाल है कि त्रिभुज ए बी सी के शीर्ष A zero comma zero, A comma zero और जीरो कामा माइनस ए हो तो त्रिभुज का क्षेत्रफल बताना है, ठीक है। अब देखिए फ्रेंड्स, त्रिभुज ए बी सी का क्षेत्रफल क्या होता है, आपको बस एकदम सिंपल तरीका समझा रहे हैं फ्रेंड्स। आप सभी सवालों को देखिए, एक बटा के दो, यहाँ पे होगा यक्स वन, यहाँ पे होगा Y two minus Y three plus x two, यहाँ पे होगा Y three minus Y one plus x three, यहाँ पे होगा आपका Y one minus Y two, इस पे रख लीजिए। अब देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे आपका क्या होगा, x one Y one x two Y two x three और वाई थ्री। अब इसका मान रख लीजिए, चलिए रख के बताते हैं आपको एकदम स्टेप। यक्स वन का मान जीरो है, जीरो रख लीजिए। वाई टू का मान कितना है, जीरो माइनस वाई थ्री का मान क्या, माइनस माइनस प्लस ए हो जाएगा, प्लस यक्स टू का मान कितना होगा, ए है, वाई थ्री का मान कितना है, माइनस ए, वाई वन का मान जीरो रख लीजिए, यक्स थ्री का मान कितना है, जीरो, वाई वन का मान है जीरो माइनस वाई टू का मान है जीरो। अब देखिए फ्रेंड्स, इस सवाल को कैसे हल करेंगे। जब कोष्टक के बाहर यदि जीरो है तो इसका मान पूरा जीरो हो जाएगा, और देखिए जीरो जीरो है तो इसका मान तो जीरो ही हो जाएगा, तो इसको हमसे मतलब तो है नहीं। देखिए एक बटा के दो लीजिए, अब देखिए सिर्फ यही बच रहा है, गुणा करेंगे तो कितना बचेगा, माइनस ए का ए में करेंगे तो ए स्क्वायर हो जाएगा, अब देखिए क्या करना है आपको, अब गुणा करेंगे तो कितना हो जाएगा, एक बटा के दो, वो माइनस ए स्क्वायर आ जाएगा। देखिए फ्रेंड्स आपको एक चीज़ यहाँ बताते हैं, कभी भी क्षेत्रफल माइनस में नहीं लिया जाता है, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, एक बटा के दो ए स्क्वायर होगा। तो इसका सही जवाब क्या हो जाएगा, एक बटा के दो ए स्क्वायर। तो चलिए ऑप्शन में देखिए कहाँ पे दिया है, इसका जवाब सही है बी, ठीक है, तो एक बटा के दो ए स्क्वायर हो जाएगा। चलिए अगले सवाल को देखते हैं, ये आपके सामने अगले नंबर का सवाल है। देखिए इस सवाल को कैसे हल करेंगे, ये ट्रिक से हल हो जाएगा। साइन नौ अंश अपान कास इक्यासी अंश का मान है। देखिए इसको ट्रिक से हल करना रहेगा ना। देखिए पहले अंश और हर में एक वाला जोड़ के देख लीजिए नब्बे आ रहा है कि नहीं, नब्बे आएगा तो डायरेक्ट एक लगा दीजिएगा, ठीक है। देखिए नौ एक दस, आठ एक नौ, नब्बे आ रहा है, नौ और इक्यासी का योग करेंगे नब्बे, और जब जैसे ही नब्बे आएगा तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, एक होगा, तो इसका सही जवाब होगा सी। देखिए फ्रेंड्स, लेकिन इस सवाल को आपको बताते हैं कि सवाल हल कैसे होगा, आपको ट्रिक से बता दी एक लाइन में। अब इस सवाल को आपको जैसे लगाना होगा तो कैसे लगाएंगे। अब देखिए जैसे यहाँ पे आपका है साइन नौ अंश अपान कास इक्यासी अंश। देखिए फ्रेंड्स अब इन दोनों में से किसी एक को चेंज कर लीजिएगा। चलिए ऊपर वाला ही चेंज कर लेते हैं, अंश को चेंज करते हैं। यहाँ आप क्या लिख सकते हैं, नब्बे माइनस इक्यासी लिख सकते हैं, तभी तो नौ अंश आएगा। और यहाँ पे कास इक्यासी है तो कास इक्यासी लिख लीजिए। अब देखिए का साइन नब्बे माइनस थीटा का लिख सकते हैं, कास थीटा, और थीटा की जगह कितना इक्यासी तो इक्यासी, और हर में भी क्या है कास इक्यासी है, इसे कटेगा तो कितना आ जाएगा एक। इसीलिए बोल रहे थे कि अंश और हर में जो अंश में मान दिया रहेगा योग करके देख लीजिएगा, यदि नब्बे आएगा तो उसका आंसर डायरेक्ट आप बहुविकल्पीय में रहेगा तो उसका आंसर आपका एक लगाना है, ठीक है। चलिए अगले सवाल को देखते हैं। ये आपके सामने अगले नंबर का सवाल है त्रिकोणमिति से, ये भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। देखिए आपका sine square theta dot sec square theta का मान होगा। अब इस सवाल को आप कैसे लगाएंगे, देखिए फ्रेंड्स आप इस सवाल को जैसे आपको लगाना है तो लगाएंगे कैसे कि देखिए साइन स्क्वायर थीटा गुणे सेक स्क्वायर थीटा क्या लिख सकते हैं, one upon cos square theta लिख सकते हैं। अब देखिए sine square theta upon cos square theta, अब देखिए साइन थीटा कास थीटा क्या लिख सकते हैं आप हैं, टेन थीटा, और यहाँ पे स्क्वायर है तो स्क्वायर ले लीजिए, तो ये आपका आंसर हो जाएगा, क्या हो जाएगा इसका सही जवाब टेन स्क्वायर थीटा, तो इसका सही जवाब आपका होगा ए, ठीक है। चलिए अगले सवाल को देखते हैं। ये आपके सामने अगले नंबर का सवाल है, ऊंचाई दूरी से है। चलिए इस सवाल को देखिए आपको हल करके बताते हैं कैसे इस सवाल को आप लगाएंगे। पहले सवाल आप पढ़ लीजिए। देखिए एक झंडे के लट्ठे के पाद से, देखिए पाद लिखा है, ठीक है, पाद से 50 मीटर की दूरी पर एक बिंदु ए है। यदि कोण पी ए बी बराबर साठ अंश तो झंडे की ऊंचाई ज्ञात कीजिए। अब देखिए इस सवाल को कैसे लगाएंगे, तो आप चित्र बना लेंगे तो सवाल लग जाएगा। देखिए झंडा है, अब इस झंडे से इसके नीचे पाद मतलब होते हैं यहाँ से पचास मीटर की दूरी पर, पचास मीटर ये है, पचास मीटर की दूरी पर क्या है, एक बिंदु ए है। और देखिए ये पी ए बी यानी एक कोण का मान कितना दिया है, तो देखिए अब इसको इससे मिला लीजिएगा, यहाँ पे इसका मान दिया है साठ। अब पूछ रहा है झंडे की ऊंचाई, देखिए ये झंडा है तो इसकी ऊंचाई पूछ रहे ऊंचाई को यह दिखा दीजिए। अब यहाँ पे देख लीजिए ये आपका लंब है, ये आधार है। जब लंब और आधार पता रहता है तो कौन सा फार्मूला लगाते हैं, टेन थीटा बराबर लंब बटा के आधार, ये होता है फार्मूला। ठीक, अब देखिए टेन थीटा के जब कितना दिया है साठ अंश, लंब कितना दिया है एच, और आधार कितना दिया है पचास। अब टेन साठ अंश का मान आपको पता होना चाहिए कितना होता है, तो करड़ी में तीन होता है। एच बटा कितना हो जाए पचास हो जाएगा, तिरिया गुणा कर लीजिए, जब तिरिया करेंगे तो एच बटा कितना हो जाए पचास करड़ी में तीन, और मीटर में दिया है तो आंसर आ जाएगा मीटर में। तो झंडे की ऊंचाई कितना होगा पचास करोड़ में तीन मीटर होगा। चलिए ऑप्शन देखते हैं, जब ऑप्शन में देखेंगे तो ये ऑप्शन आपका ये वाला सही होगा, पचास करोड़ में तीन मीटर होगा। ठीक है, तो इस प्रकार से सिंपल तरीका से सभी सवालों को आप लगाइए फ्रेंड्स। चलिए अगले सवाल को देखते हैं, ये आपके सामने अगले नंबर का सवाल है, यहाँ पे देख लीजिए। अब देखिए इस सवाल को आप कैसे लगाएंगे। यदि एक वृत्त की पचास प्रतिशत कम कर दी जाए, देखिए एक वृत्त की त्रिज्या यहाँ पे है, ठीक है, यहाँ पे क्या रहेगा आपका त्रिज्या, त्रिज्या पचास प्रतिशत कम कर दी जाए तो इसके क्षेत्रफल में कमी होगी। आपको क्षेत्रफल में कमी बताना है। देखिए अब इस सवाल को आपको लगाना है तो कैसे लगाएंगे, चलिए आपको लगा के बताते हैं। अब देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे त्रिज्या, त्रिज्या को आर से दिखाते हैं। पहले त्रिज्या आपका आर रहा होगा तो ठीक है, उस समय आपका क्षेत्रफल क्या होगा, क्षेत्रफल का फार्मूला आपका यहाँ पे देखेंगे तो क्षेत्रफल हो जाएगा पाई आर स्क्वायर, ठीक है, क्षेत्रफल ए वन, ठीक है। और देखिए आप क्या करेगा, पचास प्रतिशत आपकी त्रिज्या कम कर दी जा रही है तो आपका नया त्रिज्या क्या हो जाएगा, नया त्रिज्या पचास प्रतिशत कम करा है तो यहाँ पे नया त्रिज्या हो जाएगा आर प्लस, कम कर रहा है तो माइनस कर लीजिए, और आर का कितना कम कर रहा है पचास प्रतिशत, पचास प्रतिशत कम करने का मतलब ये होता है, देखिए पचास के पचास गुना के सौ, देखिए दो एक दो, ये देखिए आर माइनस आर बटा के दो हो जाएगा। अब घटाइए तो कितना हो जाएगा आर बटा के टू हो जाएगा, दो एक दो आर बटा के टू आएगा, ठीक है। अब देखिए नया क्षेत्रफल क्या होगा, इसको ए टू कर लेते हैं। देखिए पाई आर स्क्वायर, देखिए पाई तो अपने जगह पे रहेगा, आर के जब कितना आर आर बटा के दो का स्क्वायर कर लीजिए। अब इसको हल करेंगे तो कितना होगा, पाई आर के स्क्वायर आर हो जाएगा और दो दूना के चार हो जाएगा, ठीक है। अब देखिए क्षेत्रफल में अंतर कितना होगा, ठीक है, क्षेत्रफल में कमी पूछ रहा है तो क्षेत्रफल में कमी क्या हो जाएगा, देखिए A one minus A two, देखिए ए वन का मान कितना है, पाई आर स्क्वायर है, ए टू का मान कितना है, पाई स्क्वायर अपन फोर है। देखिए इसको कॉमन ले लीजिए, पाई आर स्क्वायर, यहाँ पे एक बचेगा, एक बटा के चार हो जाएगा। अब इसी को हल कर लीजिए, देखिए चार के चार, चार में से गया तीन, यानी कि तीन बटा के चार हो जाएगा। अब इसको देखिए चार इतना तो आंसर दिया नहीं, आपको प्रतिशत में दिया, तो इसको प्रतिशत में चेंज करने के लिए क्या करेंगे, सौ से गुणा कर लीजिए। देखिए सौ से कराएंगे तो पच्चीस बार में पच्चीस तो पचहत्तर, पचहत्तर प्रतिशत आ जाएगा, गुणे पाई आर स्क्वायर आ जाएगा। तो कितनी की कमी आ जाएगी पहले की तुलना, पहले आपका पाई आर स्क्वायर था, अब कमी कितना का आएगा, पचहत्तर प्रतिशत का, तो इसका सही जवाब होगा आपका ए। ठीक है, तो इस प्रकार से इस सवाल को आपको लगाना था। चलिए अगले सवाल को देखते हैं। ये आपके सामने अगला सवाल है, देख लीजिए यहाँ पे। अब यहाँ पे कह रहा है कि यदि आधार की परिमाप तैंतीस मीटर तो शंकु की त्रिज्या होगी। देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे ये शंकु है, ठीक है, शंकु ये देखे होंगे आप, शंकु, इसकी आधार का परिमाप कर रहा है। परिमाप का मतलब ये होता है कि इसकी वृत्त, देखिए अब आधार को देखेंगे तो वृत्त है, और वृत्त का परिमाप का फार्मूला क्या होता है, देखिए वृत्त का परिमाप का है या परिधि का है, दोनों दोनों एक ही चीज़ होता है। तो यहाँ वृत्त की परिधि, देखिए वृत्त, वृत्त का परिमाप, परिमाप यहीं पे लगा देते हैं सवाल। फार्मूला क्या होता है, टू पाई आर होता है। अब यहाँ पे वृत्त का परिमाप कितना दिया, तैंतीस, तैंतीस रख लीजिए, दो गुणे पाई का मान कितना है, बाईस बटा के सात, आर का मान ज्ञात करना है। अब पक्षांतर करके हल कर लीजिए। देखिए तैंतीस एक बटा के दो हो जाएगा, ये सात बटा के बाईस पलट जाएगा ना, इधर आ गया तो भिन्न पलट जाता है, आर हो जाएगा। देखिए ग्यारह दूना के बाईस, ग्यारह तीन तैंतीस, अब गुणा करेंगे तो कितना हो जाएगा, सात त्रिके इक्कीस, ये दो है तो दो कर लीजिए। अब मीटर में दिया है तो इक्कीस बटा के दो मीटर हो जाएगा और यही आर का मान हो जाएगा। तो शंकु की त्रिज्या कितना आया है, इक्कीस बटा के दो मीटर। तो इसमें ऑप्शन देख लीजिए, तो इसका सही जवाब होगा आपका ए। ठीक है, चलिए अगले सवाल को देखते हैं। देखिए आपका तेरह नंबर का सवाल है कि परिमेय संख्या। अब देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे परिमेय पूछा है, परिमेय का मतलब ये होता है जिसे हम पी अपान क्यू के रूप में लिख सकते हैं, जिसे हम पी अपान क्यू के रूप में लिख लेंगे वो परिमेय संख्या कहलाती है। जैसे आपका ऑप्शन में दो दे दे, करड़ी में सोलह दे दे, करड़ी में चार दे दे, इसको क्या कहते हैं, देखिए दो तो होगा, सोलह का वर्गमूल तो निकाल सकते हैं, चार होगा इसका वर्गमूल दो, तो जिसका वर्गमूल निकल जाएगा वो परिमेय संख्या कहलाता है। तो देखिए जैसे कड़ी पाँच का करेंगे तो कड़ी पाँच का वर्गमूल नहीं निकलेगा तो अपरिमेय होगा। देखिए इसको हल करके नौ एक नौ, नौ चार तेरह, तेरह बटा के नौ होगा, इसका वर्गमूल नहीं निकाल सकते हैं इसलिए ये अपरिमेय होगा। ये देखिए दो दशमलव पाँच का हम वर्गमूल नहीं निकाल सकते हैं तो ये भी अपरिमेय होगा। लेकिन एक का वर्गमूल कितना होता है, एक, और एक जब निकल जाएगा तो इसको हम पी अपन क्यू के रूप में लिखना रहेगा तो एक बटा के एक लिख सकते हैं ना। तो इसलिए क्या हो जाएगा, परिमेय संख्या पूछेगा तो आपका सही जवाब क्या होगा, बी होगा। ठीक है, इस प्रकार सभी सवालों का सिंपल तरीका से सीखिए।
आपके सामने ये अगले नंबर का सवाल है। देखिए इसको ट्रिक से भी बताएंगे, आपको हल करके भी बताएंगे, जो आपको विधि अच्छा लगेगा उस विधि से आप लगा लीजिएगा। इसको तो ट्रिक से लगाना ही सबसे ज़्यादा अच्छा माना जाता है यदि बहुविकल्पी प्रश्न में आता है तो। देखिए चौदह नंबर का सवाल है कि दो संख्याओं का योगफल सात है तथा उनका गुणनफल कितना दिया है, बारह है, तो संख्या ज्ञात कीजिए। आप इसका लॉन्ग विधि जान रहे होंगे, ठीक है, तो इसको हम ट्रिक से आपको बता देते हैं। देखिए दो संख्याओं का योगफल, तो यहाँ पे दो संख्या इस प्रकार दिया है। अब इसमें से ऐसी दो संख्या लेना है, इसमें ऑप्शन में देखना है कि जिसका योगफल करें तो सात है। चलिए ऑप्शन में देखते हैं, पाँच दो सात, छः एक सात, चार तीन सात, सात में जीरो जोड़ेंगे सात हो जाएगा। फ्रेंड्स ये तो ऑप्शन में एक भी नहीं मिला है, लेकिन अगला जो कंडीशन कर रहा है कि उनका गुणनफल, अब गुणा करके देख लीजिए कि बारह किस पर है। देखिए पाँच दूना के दस, ये ऑप्शन नहीं सही हो सकता है, छः एकम छः ये भी नहीं हो सकता है, सात में जीरो करेंगे तो ये भी नहीं होगा। देखिए चार का तीन में करेंगे, अब दोनों कंडीशन, देखिए चार में तीन जोड़ेंगे सात हो जाएगा और चार का गुणा तीन में करेंगे तो चार तीन बारह हो जाएगा। तो फ्रेंड्स इसका सही जवाब आपका होगा सी। तो फ्रेंड्स इस प्रकार से यदि बहुविकल्पीय प्रश्न में ऐसा सवाल पूछ देता है तो आप जैसे ट्रिक बता रहे हैं उसी ट्रिक से आप सीधे हल कर लीजिए। क्या करेंगे कि जो योगफल देगा इसको जोड़ के देख लीजिएगा उतना आ रहा है कि नहीं, गुणनफल कर रहा है तो इसका गुणा करके देख लीजिएगा। तो इसको ट्रिक से भी आप हल कर सकते हैं सिंपल तरीका से। चलिए अगले नंबर के सवाल को देखते हैं। ये आपके सामने पंद्रह नंबर का सवाल है। देखिए ये आपके बोर्ड के एग्जाम में तो कई बार रिपीट हो चुका है, ठीक है। क्या है कि त्रिभुज एबीसी में सी ए, देखिए सी ए सी बी के मध्य बिंदु ई डी जो दिया है, यदि डी ई बराबर तीन सेंटीमीटर, देखिए डी यानी ये तीन सेंटीमीटर है, तो इसमें ए बी की माप पूछ रहा है। अब देखिए फ्रेंड्स सी ए और सी बी का ये मध्य बिंदु है ना, तो मध्य बिंदु का मतलब क्या होता है कि जैसे यहाँ से लेके यहाँ तक ये पूरी दूरी यदि हम मान अपने तरफ से मान सकते हैं समझने के लिए, यदि ये दो रहा हो तो इसका मतलब ये एक हो जाएगा, ये भी एक हो जाएगा, ठीक है। और इसी प्रकार इधर भी क्या हो जाएगा, यदि ये दो रहा होगा तो ये भी एक हो जाएगा, ये भी एक हो जाएगा। अब देखिए फ्रेंड्स यदि ये सम क्या है आपका मध्य बिंदु होता है ना, और मध्य बिंदु का मतलब ये इसके समानांतर भी होगा। तो इस सवाल को आप जैसे लगाएंगे तो इसमें क्या होता है, इस त्रिभुज में भुजाओं का अनुपात क्या होता है, बराबर होता है, ठीक है। अब इसमें देखिए भुजाओं का अनुपात का मतलब हुआ कि ए ई यानी इस भुजा बटा के ये पूरा भुजा ए बी बराबर होगा ये भुजा यानी ए डी और ये पूरा भुजा ए सी, ये बराबर होगा किसके, ई डी बटा के बी सी के क्या हो जाएगा, बराबर हो जाएगा। अब देखिए ए ई का मान अभी जब बराबर है तो ए ई का मान कितना दिया एक, ए बी का मान अपने तरफ से माने हैं दो, तो दो ले लीजिए, ठीक है। अब यहाँ पे ए डी का मान एक, यहाँ पे दो बराबर ई डी का मान है तीन और बी सी का मान पता करना है। अब ये तीनों मान बराबर है, इसमें से कोई मान लेकर आप हल कर सकते हैं। देखिए अब इसी को हल कर लीजिए, जैसे बी सी का एक में करेंगे तो बी सी हो जाएगा, दो का तीन में करेंगे दो तीन छः हो जाएगा। अब देखिए किसमें दिया है, सेंटीमीटर में दिया है, तो इसको लेंगे हम सेंटीमीटर में। देखिए इस सवाल को कैसे हल किए, बी सी बराबर कितना होगा आपका छः सेंटीमीटर, तो इसका सही जवाब होगा सी। तो फ्रेंड्स इस प्रकार के जब भी सवाल आपके एग्जाम में पूछे तो जैसे बताएं उसी प्रकार से आप सवाल को हल कीजिएगा। चलिए अगले नंबर के छठवां नंबर का सवाल देखते हैं। देखिए इसको ट्रिक से भी लगा सकते हैं, आपको बताएंगे दोनों विधि से। सोलहवां नंबर का सवाल है कि बिंदु छः यानी कि बिंदु P जो है माइनस छः का आठ दिया है, तो मूल बिंदु से दूरी इसका बताना है। तो आपका मूल बिंदु से दूरी ज्ञात करना होगा ना, तो सीधे जो बिंदु दिया है, देखिए मूल बिंदु से दूरी जब कहता है दूरी यहीं पर लगा देते हैं, क्या होता है करड़ी में यक्स स्क्वायर प्लस वाई का स्क्वायर, यहाँ पे ये यक्स है यहाँ पे वाई है, यहाँ पे मान रख लीजिए माइनस छः का स्क्वायर कर लीजिए प्लस आठ का स्क्वायर कर लीजिए, ठीक है। अब देखिए छः का स्क्वायर कितना होता है, छत्तीस हो जाएगा, आठ का स्क्वायर कितना होगा और चौंसठ हो जाएगा। अब इसको जोड़िए कितना हो जाएगा सौ, और सौ का वर्गमूल कितना होता है दस, तो इसका सही जवाब दूरी कितना आया आपका दस, तो इसका सही जवाब आपका होगा सी। देखिए कितना सिंपल था आपका, मूल बिंदु से दूरी पूछे हैं तो डायरेक्ट इसका स्क्वायर कर लीजिए, छः छः के छत्तीस, अट्ठा के चौदह, फिर जोड़ के वर्गमूल निकाल लीजिए, वही फार्मूला पे हो जाता है। तो इस प्रकार से आप सवाल को आसानी से लगा सकते हैं। चलिए आपके सत्तर सत्रह नंबर का सवाल बताते हैं आपको, देख लीजिए सत्रह नंबर का सवाल कि tan थीटा बराबर साइन थीटा, तो थीटा का मान बताना। अब देखिए इस सवाल को कैसे लगाएंगे आपको यहीं पर हल करके बता देते हैं। देखिए tan थीटा को हम क्या लिख सकते हैं, tan थीटा को लिख सकते हैं साइन थीटा बटा के कास थीटा, और ये किसके बराबर है, साइन थीटा के बराबर है। देखिए साइन थीटा साइन थीटा कट जाएगा तो यहाँ पे बचेगा एक बटा के कास थीटा और बराबर एक हो जाएगा, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए तिरिया गुणा कर लीजिए, चलिए तिरिया गुणा करके यहाँ पे यहाँ पे एक बराबर क्या हो जाएगा, कास के एक में करेंगे तो कास थीटा हो जाएगा, ठीक है। और यहाँ पे कास थी कास थीटा हो गया, तो अब कास थीटा देखिए यहाँ पे लिख लीजिए कास थीटा बराबर एक। अब कास थीटा को हम क्या लिख सकते हैं, देखिए कास थीटा बराबर देखिए यहाँ पे कास थीटा है और एक किसमें होता है, कास जीरो अंश में होता है, तो कास से कास हट जाएगा तो जीरो थीटा बराबर कितना हो जाएगा जीरो अंश। यहाँ पे थीटा का मान कितना आ जाएगा आपका जीरो अंश, तो इसका सही जवाब आपका होगा डी, ठीक है। ठीक है फ्रेंड्स, आपको समझा रहे हैं तो थोड़ा सा लंबा मतलब लॉन्ग वीडियो मतलब बनना है, लेकिन आप इस सवाल को समझ जाएंगे तो आप बहुत कम समय में इस सवालों को लगा लेंगे, ठीक है। आपके सामने ये अगला नंबर का सवाल है, देखिए यहाँ पे इस सवाल को हल करके बताते हैं। यदि सेक थीटा बराबर दो तो थीटा का मान होगा। अब देखिए यहाँ पे सेक थीटा का मान दिया है, सेक थीटा। अब यहाँ पे सेक, चलिए बताइए ये किसमें मान होता है, यानी सेक थीटा का मान दो कब होगा, तो ये होता है सेक साठ अंश का होता है, ठीक है। सेक से सेक हटेगा तो थीटा बराबर कितना हो जाएगा साठ अंश होगा, ठीक है। अब यहाँ पे साठ अंश का देखिए, अब आंसर तो ऐसे दिया नहीं है, पाई के रूप में दिया है, तो इसको पाई के रूप में बदलना पड़ेगा। साठ गुणा कितना, जब पाई के रूप में बदलना रहेगा तो पाई बटा के एक सौ अस्सी से गुणा कर लीजिएगा। देखिए जीरो से जीरो कटेगा, छः एकम छः, छः अट्ठारह, यहाँ पे आपका कितना हो जाएगा पाई बटा के तीन होगा। तो इसमें इसका सही जवाब क्या हो जाएगा आपका फ्रेंड्स, बी वाला होगा, ठीक है। तो सेक थीटा बराबर दो, तो थीटा का मान कितना होगा पाई बटा के तीन होगा, ठीक है।
देखिए फ्रेंड्स उन्नीस वाला सवाल, उन्नीस नंबर का सवाल है, यदि वृत्त की त्रिज्या ए है तो वृत्त की परिधि होगी, ठीक है। अब फ्रेंड्स देखिए यहाँ पे जो त्रिज्या लिया गया है किस रूप में लिया गया है, एक रूप में, और परिधि, वृत्त की परिधि का फार्मूला क्या होता है, देखिए यहाँ पर वृत्त की परिधि, परिधि आपको फार्मूला पता होगा टू पाई आर होता है। आर क्या है, त्रिज्या है टू पाई आर के जगह पे यहाँ पे दिया क्या ए दिया है, तो यहाँ पे ए लेना पड़ेगा, तो आपका आंसर क्या होगा, टू पाई ए होगा। तो इसका सही जवाब देखिए आपको क्या हो जाएगा, बी वाला टू पाई ए होगा, ठीक है। तो फ्रेंड्स देखिए आपको एक जगह पे कभी यक्स दे सकता है, कभी कोई अक्षर दे सकता है त्रिज्या के जगह पर, तो डायरेक्ट वहाँ पे आर के जगह पर उस अक्षर को रख देंगे तो आपका आंसर मिल जाएगा। आपके सामने अगला नंबर का सवाल है, बीस नंबर का है कि शंकु का आयतन का सूत्र होगा। ऑप्शन दे सकते हैं pi r square h, two pi r h, pi r square h, one upon three pi r square h. तो फ्रेंड्स शंकु का जो आयतन होता है वह एक बटा के तीन पाई आर स्क्वायर एच होता है। तो इसका सही जवाब होगा आपका एक बटा के तीन पाई आर स्क्वायर एच. तो फ्रेंड्स यहाँ पे आपको बता दें कि बीस महत्वपूर्ण मैथ के प्रश्न आपको कराए हैं। इन सभी प्रश्नों को यदि आप जैसे बताएं हैं इस प्रकार हल कर लेते हैं तो आपके बोर्ड के एग्जाम में आपसे एक नंबर का जो सवाल कहते हैं गलत होने की संभावना नहीं रह जाएगा। इन सभी प्रश्नों को आप एक दो बार वीडियो को जरूर देखिएगा, जिससे आप बोर्ड के एग्जाम में सत्तर नंबर का पेपर है तो मैथ में सत्तर में सत्तर आसानी से ला सकते हैं। तो फ्रेंड्स आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, और किसी भी प्रश्न पे आपको यदि डाउट हो, हुआ है तो उसको आप कमेंट बॉक्स में लिखें, उसका आंसर आपको ज़रूर हम बताएंगे। तो फ्रेंड्स चलिए वीडियो समाप्त करते हैं।